नमस्कार बहुत स्वागत है आपका देवो उठनी एकादसी इस बार कब मनाई जाएगी सुमुर्थ क्या है और कैसे करेंगे पुझा अगर आपके घर में साली ग्राम भगवान नहीं है तब क्या करें बहुत सिंपल तरीका से आप अपने घर में पुझा कर सकती हैं चले जा इस बार 22 नौवंबर की रात 11 बच कर 3 मिनट पर आरंब होगा और समापन 23 नौवंबर की रात 9 बच कर 1 मिनट पर होगा देवो उठनी एकादसी का ब्रत 23 नौवंबर गुरुवार के दिन रखा जाएगा और ब्रत का पारण 24 नौवंबर की सुवर 6 बजे से 8 बच कर 13 अति सुव रहेगा देवृत्थान एकादसी के दिन से भगवान विष्णू चार महिने की योग निद्रा से इस दिन बाहर आते हैं और स्रिष्टी का कारेभार सम्हालते हैं और देव उठनी एकादसी के दिन से भगवान विष्णू पाताल लोग को छोड़कर बैकुंट द्रधाम आ जाते हैं यानि चातूर मास के दौरान भगवान विष्णू देव सैनी एकादसी के दिन से देव उठनी एकादसी तक पाताल में वास करते हैं और इस दिन से सुमंगल कारेकरम सुरू हो जाएंगे जैसे विवाह मुंदन संसकार सगाई ग्रीव प्रवेस जैस कारेकरम हो जाएंगे इस दिन तुलसी की पूजा का विशेस महत्त है इस दिन भगवान स्रीहरीविष्णू चार मेहने के बिस्राम के बाद जगेंगे और यहां से सुमंगल कारे सुरू हो जाएंगे आप उनको मनाएंगे उनके निमित ब्रत भी रखेंगे उनका पीबाह भी करवाएंगे ताकि करन्यादान के इतना पुन्यफल प्राप्त हो सके लेकिन भूल कर भी जाने अंजाने स्री हरी विष्णु को कुछ ऐसी वस्तु हैं जिनको अरपित मत कीजेगा वरना आपको लाग नहीं मिल पाएंगे तो चलिए जानते हैं उनको कौन सी वस्तु नही करके निब्रत हो लें फ्रेस कपड़े पहन कर अपने आंगन में च्छत पे या फिर अपने बालकनी में चौंक बनाएं इसके बाद भगवान स्री हरी विष्णु के जो चरन है चरन उसको बनाएंगे कैसे बनाएंगे देखिए एक तो आप चावल को भीगो लें उसको पी दुखा को जिस पर आपने पूजा पाठ करके रखेंगे उसको धक दीजिएगा डलिया से आपके घर में जो भी बड़ा बरतन है तो देव उठनी एकादसी को रात के समय स्रीमद भागवद कथा पुरान वेगरा का स्रवन करना सरवत्तम माना गया है इस दिन जब आप स्र पूटा सा टुक्रा लेकर और फिल आप आप लोग मस्ती कीजिए क्योंकि देखिए इस दिन उमंग का दिन है तो इस दिन से देव दिपावली तक पांच दिन महापर्व के रूप में मनाया जाता है जब आप देव को उठाएंगे तो बोलिएगा उठो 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 उनको आप पूजा पाठ कीजिए इसके बाद आप फल पकवान अगर आपने लड़ू बेगे रहे हैं बतासे सिंहारे गन्ना यह सब चढ़ाईए और धलिया से ढख कर एक दीपाव जला दे भगवान स्रीहरी के साथ पंच देव पूजा का भी विधान है और इसके बाद आप पुस्पांजली दें यग्येन यग्यमे जंत देवास्तानी धर्मानी प्रत्मान्यासन तेह नाकं महीमान सचंत यत्र पूर्वे साध्या संसित देवा तो इसके बाद आप प्राठना करें इसके बाद प्रलाद नारत परासर पुंडरिक ब्यास अंबरी सुक सोनक आदी भिसमादी भक्तों का समरन कर चर्नामरित पंचामरित का प्रसाद बितरन करें एक रत में भगवान को ब्राजमान कर स्वेम उसे खीचे नगर गराम गली में नहीं तो कमस्का अपने घर में ही घुमा ले सास्र कहता है कि बामन भगवान तीन पद भूमी लेकर बिदा हुए थे उसमें दैतराज बली ने बामन जी को रत में बिराजमान कर स्वेम उसे चलाया था और ऐसा करने से समुस्तिते ततोत बैसनो क्रिया सर्वा परवतेत के अनुसार यह भगवान विश्णू योग सबसे पहले जानते हैं कि इस दिन क्या भगवान सरीहरी को भूल से भी अरिपित ना करें पहला है चावल को चावल आप अरिपित तो कर सकते हैं, merchantu saaría है दूसरा है kanyr का पुष्प जह सिपजीगों अतिप है कमर ऑल करें सफेज जनयू भूल कर भी अरिपित ना कर पीला जनेव मंगाले नहीं है तो हल्दी से कलर करके फिर अरपित करें नहीं तो आपको ब्रत कपु निफल नहीं मिलता तो जब आप नदी सरोवर में नहाएंगे तो अच्छी बात घर में नहाते हैं तो नहाने के पानी में गंगा जल या पवीत्र नदी सरोवर का जल डाल कर ही नहाएं अगर नहीं है तो तुलसी के पत्ते डाल कर नहाएं पर इस दिन तुलसी के पत्ते मत तोड़िएगा अभी चिन्न बनाए इसके अलाबे तुलसी के हर एक पत्तों का सरिंगार करें सिंदूर से तुलसी के पौधे के चारो तरफ सजाईए और साथ ही उनको एक जरूर अपित करें तुलसी के पौधे में साली गरहम भगवान को पीले वस्तर धारन कराकर अस्थापित करें और उनका वि आप खुद से साथ प्रक्रमा करते हुए उनका विभा करवाएं और अपनी मनोकामना कहते हुए आप उनसे प्रार्थना करें कि जीवन के कस्टमिट है क्योंकि यहां से सकात्मक उर्जाओं का प्रबाह होता है तो अपने घर में हल्दी मिलेवे पानी का छड़काओ जरूर कर लीजेगा ताकि सुभ मंगल कारे आपके जीवन में होता रहे और मुश्किले कम हो जाए अगर जीवन में ज़्यादा परेसानी हो तब वैसे तो इस दिन पीपल के नीचे जल जरूर अरपीत करना चाहिए एक लोटा जल में थोरी सी मिसरी मीठा जल अरपीत करने का विजान है क्योंकि एकादसी तिती पर स्री हरी विष्णू और मालक्ष मी दोनों ही पीपल के पेड़ में निवास करते हैं तो लोटे में जल उसमें एक चमच या दोचार बुन दूद सफेद पुस्प या जो भी आपके पास है लेकर जाएं प्रेम से पीपल के नीचे अरपित कर दें ओम नमो भगवते वासु देवाय कहकर संबभ हो तो साथ प्रिक्रमा कर लें अपनी मनो कामना कहकर आप पीछ कौने पर बाको कामोना करेंगे लेकिन सामके वक्त तीन जगह दीपख जलाने का है पहला कर द्यपल के नीचे यह दिया टीसी के देल का होगा چونکہ کارتک کے महینے میں सरसों का तेल का दिया भी नहीं जलाया जाता खाने में भी परहेच होता है अगर आपके लिए संभव हो तो नहीं तो सरसों के तेल के दीपक में एक चुठकी काला तेल डाल दीजेगा और दीपक जला दीजेगा इसके बाद पास के किसी भी सीप जी के मंदर में जाकर एक दिया घी का और उस दीपक में एक लॉंग डाल कर जला दे या सरसों के तेल का ही दिया लेकिन याद रखिए सरसों का तेल का जगा अगर तीसी का तेल का प्रियोक कर पाएं तो सर्वत्तम होगा तीसरा दिया अपने घर में तुलसी जी के नीचे ऐसा जलाईए कि ना पूरी रात नहीं भी जल पाए तो कम सकम आधा घंटा तो जले सिंपल सा चीज है इस दिन कुछ चीज़ें ऐसी है जिसको नहीं खाना चाहिए वैसे तो ये भी कहा जाता है कि मन चंगा तो कठोती में गंगा यानि अगर मन से आप जैसे की एकादसी ब्रत में कथा में भी आता है कि राज्या पूरे राज्य में डिन्डोरा पिड़वा कर खुद भी एकादसी का ब्रत रखता था ना अन बेचा जाता ना कोई खाता था लेकिन जब एक दूसरे राज का बेक्ती यहाँ पर आता है काम के तलास में तो वो अन मांगता है कि नहीं देंगे अन तो हम मर जाएंगे पर भोजन बना कर वो स्री हरी को पुकारता है एक चोटा सा प्रयोग लॉंग का कर लीजेगा अगर कोई लंबे समय से मनुकामना अटकी भी है पूरी ही नहीं हो पा रही है तब एक लॉंग एक सिक्का लेकर अपनी मनुकामना कहते वे तुलसी के पौधे में दबादे गार दे जब मनुकामना पूर्ण हो जाए तब लॉ